अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, उम्मीद है सभी खैरियत से होंगे। आज मैं आपके लिए लाई हूँ जामा मस्जिद के फेमस चिकन बर्रे की रेसिपी। ये रेसिपी यूट्यूब में आपको इस तरह से कहीं भी नहीं दिखेगी, तो चलिए वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने लिया है 750 ग्राम चिकन। उसमें ऐड कर रही हूँ नमक, हस्बे जायका नमक हम यहाँ पे शामिल करेंगे। मैं one and half teaspoon add कर रही हूँ, आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। और मैं इसमें तंदूरी मसाला ऐड कर रही हूँ, तीन चम्मच के लगभग है ये। ये मेरा होममेड तंदूरी मसाला है जिसकी रेसिपी आपको चैनल पे मिल जाएगी। फिर मैं इसमें डाल रही हूँ फोर जी पेस्ट। फोर जी मतलब जिंजर, गार्लिक, ग्रीन चिलीज़ और ग्रीन कोरिएंडर पेस्ट। अब इसमें हम डाल देंगे आधा कप के लगभग खट्टा दही और दो टेबल स्पून हमने यहाँ पे कॉर्नफ्लोर ऐड किया है। उसके बाद आप इन चीज़ों को थोड़ा सा मिक्स कर लीजिए। इसमें आप चाहें तो थोड़ा सा फूड कलर भी ऐड कर सकते हैं, ऑरेंज फूड कलर या फिर येलो फूड कलर आप डाल सकते हैं। इसका जो बेसिक कलर है वो इस तरह का होता है। इसे बहुत ज़्यादा रेड या फिर दूसरे कलर्स में नहीं बनाया जाता। आप चाहें तो कलर स्किप करना चाहते हैं तो कश्मीरी रेड चिली पाउडर भी थोड़ा सा इसमें शामिल कर सकते हैं और थोड़ा सा हल्दी पाउडर। अंदाज़न मैंने थोड़ा थोड़ा ये डाला है। अब इन चीज़ों को भी हम चिकन के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। और इस चिकन को हमें बेस्ट रिजल्ट्स के लिए ओवरनाइट मैरिनेट करना है, लेकिन अगर आप चाहें तो दो घंटे मैरिनेट करके भी बनाइए, काफ़ी अच्छा रिजल्ट आएगा। अब मैं इसे रख रही हूँ फ्रिज में ताकि ये अच्छी तरह से मैरिनेट हो जाए। मैंने इसे ओवरनाइट के लिए मैरिनेट किया है। ये देखिए चिकन हमारा मैरिनेट हो चुका है। अब इसमें हम बीच में थोड़ा सा गैप बनाएंगे। इस रेसिपी को बारबेक्यू में बनाया जाता है। हम अभी बारबेक्यू में नहीं बना रहे हैं, कम क्वांटिटी है इसीलिए, तो हमें इसे स्मोक देना होगा ताकि पूरा बारबेक्यू का इसमें फ्लेवर आ जाए। बीच में कटोरी को प्लेस करके इसमें जलते हुए कोयले ऐड करेंगे। फिर उसमें हम डाल देंगे घी। एक चौथाई चम्मच से कम ये घी हमने इस्तेमाल किया है। धुआं उठने पर हम इसे ढककर पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे। पाँच मिनट के बाद हम इसे खोल देंगे। अच्छी तरह से चिकन में स्मोक का फ्लेवर आ चुका है। अब ये जो रेसिपी है इसे मैं फ्राई करके बना रही हूँ। आप चाहें तो इसे शैलो फ्राई भी कर सकते हैं या फिर ग्रिल भी कर सकते हैं। मैं इसे फ्राई करके बना रही हूँ थोड़ा सा क्रिस्पी टेक्सचर देने के लिए। इसे हॉट ऑयल में हमें फ्राई करना है। एक तरफ से चिकन को पहले अच्छे से सिकने देना है, उसके बाद ही हम इसे फ्लिप करेंगे। कॉर्नफ्लोर मैंने इसमें इसीलिए डाला है क्योंकि मैं इसे फ्राई करके बना रही हूँ। आप अगर ग्रिल करके बना रहे हैं या फिर शैलो फ्राई कर रहे हैं तो कॉर्नफ्लोर डालने की इतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं है।
चिकन को एक तरफ से सिकने के बाद हमें सारे चिकन के पीसेस को फ्लिप कर देना है और दूसरे तरफ से भी इसी तरह से हमें इन्हें पकने देना है, फ्राई होने देना है। ये जो Barra की रेसिपी मैं आपको बता रही हूँ, ये दिल्ली का जामा मस्जिद का बहुत ही मशहूर Barra है, वहाँ की बहुत फेमस रेसिपी है। वो लोग इसमें चीज़ नहीं डालते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे अपनी तरफ से चीज़ ऐड किया है, जिससे ये रेसिपी और भी ज़्यादा लजीज बन के तैयार होती है। अब एक बड़े से बाउल में हमें डाल देना है आधा कप के लगभग चीज़, जो मोज़रेला चीज़ है, और आधा कप से थोड़ी ज़्यादा यहाँ पे हमें फ्रेश क्रीम लेनी है। उसके बाद हमें इसे इस तरह से लच्छे में काट कर प्याज को भी ऐड कर देना है। इन चीज़ों को हमें अच्छे से पहले मिक्स कर देना है अच्छी तरह से। चीज़ रूम टेम्परेचर में रख कर ही आप डालिएगा, बिल्कुल फ्रोज़न चीज़ मत यूज़ कीजिएगा यहाँ पे, वरना वो पिघल नहीं पाता है। तो रेसिपी में जो टेस्ट आना चाहिए चीज़ का वो नहीं आ पाता। तो पहले आप बाहर निकाल के एक घंटा रख दीजिए, उसके बाद इसमें ऐड कीजिए। अब मैंने ये जो गर्मा गर्म हमारे चिकन के पीसेस हैं, इन्हें डाल देना है इस ग्रेवी में जो मैंने तैयार करके रखी है। ये ग्रेवी जो है एक तरह की सीजनिंग होगी चिकन के पीसेस के ऊपर। फ्राई करने के बाद चिकन थोड़ा क्रिस्पी हो जाता है और फिर उस पर जब इस तरह की क्रीमी ग्रेवी लग जाती है तो रेसिपी का तो कोई जवाब ही नहीं रहता। एक जूसी सा और क्रिस्पी सा जो टेक्सचर आ जाता है, उससे रेसिपी का टेस्ट बहुत बढ़ जाता है। अब इन चीज़ों को अच्छी तरह से हमें आपस में मिक्स करना है। मेक श्योर कि जो आप चिकन फ्राई कर रहे हैं उसके पहले आप ये ग्रेवी बना के तैयार करके रख लें, ताकि जैसी आप गर्मा गर्म चिकन निकालें वैसी आप इस ग्रेवी में इसे डालें तो चीज़ जो है गर्म चिकन से पिघल जाता है और अच्छी तरह से कोट हो जाता है चिकन के ऊपर। चिकन को थोड़ा और चटपटा बनाने के लिए इसमें डाल देते हैं दो से तीन चुटकी के लगभग चाट मसाला। अब इसमें हमें डाल देना है कुछ पत्ते कटे हुए धनिए के, जिससे ये रेसिपी और टेस्टी भी बनेगी और देखने में भी अच्छी लगेगी।
इसके बाद मैंने बटर को मेल्ट होने के लिए रख दिया है तड़का पैन में। आप चाहें तो हाफ स्लाइस भी ले सकते हैं बटर का।
मैंने एक स्लाइस से थोड़ा कम बटर लिया है। दिल्ली में बटर बहुत ज़्यादा मिकदार में खाया जाता है, आप जितना खाते हैं उतना यहाँ पे डाल सकते हैं, लेकिन इस रेसिपी में बटर जाना बहुत इंपॉर्टेंट है। उससे इस रेसिपी में ओरिजिनल स्वाद आएगा और सारा जो फ्लेवर है ना वो बटर से इन्हांस हो जाएगा। बटर बिल्कुल गर्मा गर्म हमें यहाँ पे डालना है ताकि जो बची कुची कसर हो चीज़ पिघलने की वो भी पूरी हो जाए। अब इन चीज़ों को अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। तो लीजिए, दिल्ली का फेमस Chicken Barra बनके तैयार है। रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। चिकन को बिल्कुल गर्मा गर्म सर्व कीजिएगा, एंजॉय कीजिएगा रेसिपी को। अल्लाह हाफिज़।